नमस्कार बीके बीजनेस आइडिया चैनल में आपका स्वागत इस वीडियो में बात करेंगे जला हुआ मोबिल साप करने का तरीका चैनल को लाइक कर दें सब्सक्राइब कर दें बेल आइकन गंटी दबा दें जिसे कोई भी वीडियो बने आपके पास तूरंद पहुंच सक तो मैंने वीडियो बनाया था उसका दो वुसका दो पार्ट मैंने बनाया था अट जला हुआ मोबिल को हम वहां कैसे कर सकते हैं उसे साप करके तो मैंने मेरे दिमाग में और आया एक तरीका तो मैंने सोचा कि इस पर बीडियो बना दिया जाए और अगर dismissed बंदे लिए गा मैं उस पर एक वीडियो फिर बना दूँगा ठीक देखिए यह मैं एक प्रैक्टिकल प्रियोग कर रहा हूं इससे क्या होगा क्या नहीं होगा आपके सामने अभी यह कंफर्म हो जाएगा तो इसके लिए मैंने लिया है जला हुआ मोबिल देखिए काला मोबिल है दूसरा है कास्टिक सोडा और वाटर मैं आपसे फिर कर रहा हूं यह एक प्रैक्टिकल प्रियोग है अब इसमें हम क्या करेंगे कास्टिक सोडा का हम घोल बनाएंगे कास्टिक सोडा का घोल है पचास गराम अगर कास्टिक सोडा है तो उसमें पचास गराम ही हम वाटर डालेंगे उससे ज्यादा नहीं यह घोल थोड़ा गर्म होगा कि अब कास्टिक सोडा का जब भी उच करें हातों गुलब से मुख पर मास के जरूर लगा लिए क्यों क्यों खतरनाक होता है अब देखिए बहुत ज्यादा हीट हो रहा है तो इसे दस मिनट हम चला कर मिला लेंगे समझ में आ गया पचास गराम कास्टिक सोडा और पचास गराम उसमें वाटर देखिए खासी आने लगा क्योंकि आप कम पानी घुला जा रहा है इसलिए इससे खासी आ रहा है ठीक तो आप हातों गुलब समूपर मास के जरूर लगा लिज करने से पहले अब यह हो गया पचास गराम कास्टिक सोडा पचास गराम पानी और एक केजी मोबी लाएल बहुत ज्यादा घोल हीट है गर्म है अब इसे गर्म को हम इसमें डाल देंगना है यह घोल गर्म है दस मिनट मिलाने बात तुरंत इस मोबी लाएल में यह डाल दिया कर अब अब ठीक पचास गराम कास्टिक सोडा पचास गराम वाटर मिला कर और इस मोबी लाएल में डाल दिया गया ठीक अभी तो ऐसा कुछ फर्क नहीं दिख रहा है इसे थोड़ा मिला लेंगे मोबील भी बहुत ज्यादा हीट हो गया है इसका रिस्पांस देखने के लिए इसे एक दिन के लिए हमें छोड़ना होगा तभी यह पता चलेगा कि इसमें क्या अंतर हुआ है तो चलिए अगले वीडियों फिर मिलेंगे इसका रिस्पांस देखने के लिए मैं इसी को ढख कर रख दे रहा हूं और मैं इसका कल मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें क्या फर्क पड़ा है कर देंगे इसका आप कलम लोग देखेंगे इसमें काश्टिक सोड़ा हमने मिला दिया है और इसे अब हम ढख कर रख देंगे इसका आप कलम लोग देखेंगे कि इसमें क्या हुआ क्या इसका रिस्पांस है नमस्कार